जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। अकाउंटिंग गुरु में आज हम अपना इंट्रोडक्शन ऑफ incometax नाम का जो चैप्टर है इसके बारे में बात करेंगे। और incometax की जब भी, भी आप बात करते हैं तो सबसे पहले जो आपका ये बेसिक चैप्टर है जिसे आप introduction of computer, introduction of income tax कहते हैं, इसको आपको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है बेटा, देखिए ज़रा ध्यान से, जब भी भी आप टैक्स की बात करते हो, जब भी आप किसकी बात करते हो, टैक्स की बात करते हो, तो हमारे देश में दो तरीके का टैक्स लगता है। ठीक है भाई, टैक्स का पहले तो ये जानो कि टैक्स का मतलब क्या होता है। टैक्स का मतलब क्या होता है कि जब भी भी हम कोई भी इनकम को जनरेट करते हैं या जब भी भी हम कोई भी एक्सपेंस करते हैं तो उसमें से कुछ हिस्सा हमें गवर्नमेंट को क्या करना पड़ता है, देना पड़ता है। हिस्सा हमें गवर्नमेंट को क्या करना पड़ता है बेटा, देना पड़ता है। जैसे यहाँ पे अगर आप बात करोगे तो यहाँ पे देखो लिखा है the act of levying tax is called the taxation. मतलब जो आप टैक्स देते हैं, जो आप कर देते हैं सरकार को, वो कर आपके लिए क्या कहलाएगा, टैक्स कहलाएगा। यानी जो भी धन आप सरकार को दे रहे हैं वो आपका क्या कहलाएगा, कर कहलाएगा। और कर की जब भी आप बात करते हो तो कर आपका क्या है, most important source of revenue है। भाई अगर हम किसी भी व्यक्ति की बात करें तो देखिए कोई भी व्यक्ति अपनी इनकम को पांच तरीके से जनरेट करता है। कोई भी व्यक्ति अपनी इनकम को कितने तरीके से जनरेट करता है बेटा, पांच तरीके से जनरेट करता है। या तो वो क्या करेगा, जॉब करेगा, या तो वो क्या करेगा, मान लीजिए उसके पास कोई घर है तो उस घर को उसने क्या कर दिया, किराए पे दे दिया। तो किराए से जब आपको क्या रिसीव होगा, पैसा रिसीव होगा, यहाँ से भी उसको पैसा रिसीव हो सकता है। या फिर वो क्या करे कि कोई भी बिजनेस कर ले, तो अगर बिजनेस कर रहा है तो सीधी सी बात है उसे क्या रिसीव होगा बेटा, प्रॉफिट रिसीव हो जाएगा, है ना। और मान लीजिए अगर कोई व्यक्ति प्रोफेशन में जा रहा है, प्रोफेशन मतलब कोई डायरेक्ट डॉक्टर है या कोई इंजीनियर है या मेरे जैसा टीचर है, तो उसको प्रॉफिट तो नहीं होगा, लेकिन हाँ उसको क्या रिसीव होगा बेटा, फीस रिसीव होगा। उसे क्या रिसीव होगा आपका, फीस रिसीव होगा। तीसरा, ये तीन तरीके आपको समझ में आ गए। चौथा तरीका आपका क्या है, उसके पास अभी तक देखो घर था तो घर को उसने किराए पे रखा था, लेकिन अब उस घर को क्या कर दे, बेच दे। या उसके पास कोई ज़मीन है तो उस ज़मीन से भी वो पैसा क्या कर सकता है, जनरेट कर सकता है बेचकर। तो उस प्रकार के पैसे को हम लोग क्या कहते हैं, पूंजीगत लाभ कहते हैं, यानी जिसे हम क्या कहते हैं आपका कैपिटल प्रॉफिट कहते हैं। या फिर कोई ऐसा तरीका जो इन चारों तरीकों तरीकों में ना आए, सर वो तरीका क्या कहलाएगा? वो तरीका आपका कहलाएगा अदर सोर्स। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लीजिए आजकल तो काफ़ी बैटिंग ऐप चल रहा है, बहुत लोग क्या करते हैं कि बैटिंग कर लेते हैं, मैच पे पैसा लगा देते हैं, दांव लगा देते हैं, वहाँ से वो लोग क्या जीत लेते हैं, पैसा जीत लेते हैं कि नहीं जीत लेते। तो अब वो जो अदर पैसा आ रहा है, क्या वो सैलरी में जाएगा, क्या वो रेंट में जाएगा, क्या वो बिजनेस में जाएगा, क्या वो कैपिटल प्रॉफिट में जाएगा? आंसर है नहीं। तो वो फिर किस में चला जाएगा? आपका अदर सोर्स में चला जाएगा। क्लियर हो गया बेटा? तो ठीक उसी प्रकार जब हम इनकम के सोर्स की बात करते हैं, इनकम के किसकी बात करते हैं, सोर्स की बात करते हैं, तो इनकम के आपके पांच सोर्स हैं जो मैंने यहाँ पे आपको क्या किया है, लिखा है। और उन पांचों सोर्स को हम कहते क्या हैं, वन बाय वन इसको हम देख लेते हैं। सबसे पहले सोर्स को हम कहते हैं इनकम फ्रॉम सैलरी कहते हैं। क्या कहते हैं आपका? इनकम फ्रॉम सैलरी कहते हैं। पॉइंट क्लियर हो गया। दूसरा सोर्स जिसे हम कहते हैं आपका इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी कहते हैं। क्या कहते हैं भैया? इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी कहते हैं। क्लियर हो गया। इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी के बाद तीसरा सोर्स हमारा क्या है? Income from business and profession. Income from business and profession, ये हमारा तीसरा तरीका होता है। फिर उसके बाद जो हमारा चौथा है उसे हम क्या कहते हैं आपका इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन। क्या कहते हैं बेटा? इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन या इनकम फ्रॉम कैपिटल प्रॉफिट। और फिर उसके बाद एक लास्ट है आपका इनकम फ्रॉम अदर सोर्स। ठीक है, इनकम फ्रॉम आपका क्या, अदर सोर्स। ये बात समझ में आ गई आप लोगों को। तो जब भी, भी आप किसी भी व्यक्ति या किसी भी पर्सन के इनकम की बात करोगे तो कोई भी व्यक्ति या कोई भी पर्सन इन्हीं पांच तरीके से पैसे को क्या करता है, जनरेट करता है। इसी पांच तरीके से पैसे को क्या करता है बेटा, जनरेट करता है। इतनी बात समझ में आ गई। तो जो इनकम अर्न पे टैक्स लगाया जाता है, ध्यान से सुनिएगा, जो इनकम अर्न पे टैक्स लगाया जाता है उस प्रकार की इनकम को, उस प्रकार के टैक्स को हम लोग कहते हैं आपका क्या, Direct Tax कहते हैं। क्या कहते हैं आपका? Direct Tax कहते हैं। अगर किसी ने पूछा कि ज़रा बताइए टैक्स कितने तरीके का होता है, तो आप सीधा कहोगे कि सर टैक्स दो तरीके का होता है। एक होता है जिसे हम कहते हैं आपका क्या, Direct Tax, और ये Direct Tax व्यक्ति की डायरेक्ट इनकम पे लगता है। व्यक्ति की किस पे लगता है बेटा? डायरेक्ट इनकम पर लगता है। ठीक है, किस पे लगता है आपके? डायरेक्ट इनकम पे लगता है। और डायरेक्ट इनकम के कितने सोर्स हैं हमारे?
कितने सोर्स हैं हमारे? पांच सोर्स हैं। Income from the salary, income from house property, income from business and profession, income from the capital gain, income from the other source. ठीक है, ये बात समझ में आ गई आप लोगों को। अब थोड़ा सा और देख लेते हैं। तो अब टैक्स के दूसरे कॉन्सेप्ट को हमें समझना है, यानी टैक्स का जो दूसरा कॉन्सेप्ट है जिसे हम क्या कहते हैं आपका Indirect Tax कहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं आपका Indirect Tax कहते हैं। तो जब हम Indirect Tax की बात करते हैं तो Indirect Tax आपकी इनकम पे नहीं लगता, बल्कि आपके किस पे लगता है, एक्सपेंस पे लगता है। Indirect Tax आपके किस पे लगता है, आपके एक्सपेंस पे लगता है। यानी जो भी हम खर्चा करते हैं, जो भी हम क्या करते हैं बेटा, खर्चा करते हैं, तो उस खर्चे पे जो हमें टैक्स देना पड़े। अब आप कहोगे कि सर खर्चे पे भी टैक्स देना पड़ता है क्या? हाँ, आप क्यों नहीं देना पड़ता? आप जैसे मोबाइल का रिचार्ज कराते हो तो उसमें आप टैक्स देते हो कि नहीं देते हो? क्या कहते हैं उस टैक्स को, याद है किसी को? याद है उस टैक्स का नाम? मैं बताऊं, उस टैक्स को हम लोग नाम देते हैं जीएसटी का नाम देते हैं। किसका नाम देते हैं हम लोग बेटा? जीएसटी का नाम देते हैं। यानी जो हमारा Indirect Tax होता है, Indirect Tax का जो हमारा एग्जाम्पल होता है, इसका नाम क्या है आपका? जीएसटी। क्या नाम है बेटा आपका? जीएसटी, जिसे हम कहते हैं goods service tax. Goods service tax यानी आप कोई सामान खरीदेंगे तो भी आपको टैक्स देना है, आप कोई सेवा भी लेंगे, जैसे आप मोबाइल नेटवर्क की मैं बात कर रहा हूं तो मोबाइल नेटवर्क में आप सेवा ही तो ले रहे हैं। आप जो टीवी का रिचार्ज करते हैं, आप जो अपने वाईफाई का रिचार्ज करते हैं, है ना, आप जो वाटर बिल देते हैं, जो इलेक्ट्रिसिटी बिल देते हैं, तो उसमें जो आप टैक्स दे रहे हैं उस प्रकार के टैक्स को हम लोग क्या कहेंगे आपका? Indirect Tax कहेंगे। क्या कहेंगे बेटा आपका? Indirect Tax कहेंगे। बात क्लियर हो गई? इतनी इतनी बात क्लियर हो गई। थोड़ा सा और देख लेते हैं हम जरा, सभी लोग अलग से हेडिंग डालिएगा जीएसटी, थोड़ा सा इसको हम समझ लेते हैं। देखो incometax यानी Direct Tax को तो हमको पढ़ना ही है, लेकिन थोड़ा सा हम Indirect Tax के बारे में भी क्या कर लेते हैं, देख लेते हैं। तो आप लोग हेडिंग अलग से डालिएगा इन जीएसटी, ठीक है। देखो जब आप जीएसटी की बात करते हो तो मैंने आपसे कहा कि जीएसटी आपका तीन आ, दो शब्दों से मिलकर बना है या दो टैक्स से मिलकर बना है। एक होता है आपका गुड्स टैक्स और एक होता है आपका क्या, सर्विस टैक्स। बात क्लियर हो गई बेटा। एक होता है आपका क्या, गुड टैक्स और फिर उसके बाद अगला क्या था आपका, सर्विस टैक्स। देखिए ध्यान से सुनिए, जब जीएसटी नहीं था तो क्या उस समय Indirect Tax नहीं लगता था सर? उस समय भी Indirect Tax लगता था, लेकिन अंतर क्या था, उस समय हम गुड टैक्स को वैट के नाम से जानते थे। किसके नाम से जानते थे हम लोग उसे? वैट के नाम से जानते थे, यानी वैल्यू एडेड टैक्स के नाम से जानते थे। किसके नाम से जानते थे बेटा? वैल्यू एडेड टैक्स के नाम से जानते थे। बात क्लियर हो गई। और सर्विस टैक्स आपका क्या था? सर्विस टैक्स के नाम से ही हम उसे जानते थे। इसमें आपको समझना क्या है ये चीज़ आप जानिए। जो आपका वैट होता है वो आपका स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा चार्ज किया जाता था। किसके द्वारा चार्ज किया जाता था आपका? स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा चार्ज किया जाता था, ठीक है। और जो आपका सर्विस टैक्स है वो आपका किसके द्वारा चार्ज किया जाता था? सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा चार्ज किया जाता था। अब आप कहोगे कि सर एक बात बताइए, ऐसा क्या कारण था जिसमें हम वैट टैक्स और सर्विस टैक्स को जोड़कर जीएसटी बना दिए? तो देखो सबसे पहला कारण तो ये था कि देखो अलग-अलग स्टेट के अलग-अलग वैट रेट थे। मतलब यूपी में चार परसेंट चल रहा है, दिल्ली में पाँच परसेंट चल रहा है, हरियाणा में छः परसेंट चल रहा है। तो इसी कारण जो प्राइस डिस्क्रिप्शन होता था, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन होता था, उस प्राइस डिस्क्रिमिनेशन को कम करने के लिए हमने क्या किया, आपकी गवर्नमेंट ने क्या किया कि जीएसटी, गुड्स टैक्स और सर्विस टैक्स को जोड़कर क्या बना दिया, जीएसटी बना दिया। और अब इस जीएसटी की जो वसूली है वो किसके द्वारा की जाती है? आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा वसूली की जाती है। और सेंट्रल गवर्नमेंट फिर अब देखो जब सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा वसूला जाएगा तो सबका जो रेट रहेगा वो अलग-अलग रहेगा कि एक हो जाएगा? सबका रेट क्या हो जाएगा? एक हो जाएगा। और इसका कारण ये है कि जो सामान आप यूपी में दस रुपए का ले रहे हो ना, वही सामान आप दिल्ली में लोगे तो उसका भी दाम दस रुपये रहेगा, वही सामान आप हरियाणा में लोगे तो भी उसका दाम क्या रहेगा आपका, दस रहेगा। लेकिन जब तक ये जीएसटी नहीं था तब तक प्राइस का क्या होता था, डिस्क्रिप्शन होता था, डिस्क्रिमिनेशन होता था, कमी आती थी। तो इससे क्या होता था कि जो सस्ता सामान बेचेगा, जो सस्ता सामान क्या करेगा, बेचेगा, वहीं हम जाके क्या करेंगे, खरीद लेंगे। इसका एक एग्जाम्पल हम आपको देते हैं। आप लोगों ने लिक्कर का नाम सुना होगा, आ, क्या कहते हैं, दारू, दारू का नाम सुना होगा। बहुत लोग कहते हैं कि सर दारू हरियाणा में बड़ी सस्ती मिलती है, या दिल्ली में बड़ी सस्ती मिलती है, या कुछ जगहों पे बड़ी सस्ती मिलती है। कारण क्या है? पहले, पहले मिलती थी, अब सबका प्राइस क्या है आपका, सेम टू सेम है।
प्राइस क्या है आपका? सेम टू सेम है, बस उसका जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है या जो मार्केटिंग कॉस्ट है वो जुड़ के आपका प्राइस थोड़ा सा 10-20 रुपया इधर उधर हो सकता है, लेकिन बाकी प्राइस आपका क्या रहेगा बाबू? सेम ही रहेगा। पॉइंट क्लियर हो गया। तो जीएसटी वाला कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया, इतना समझ में आ गया। थोड़ा सा और देख लेंगे। जब आप जीएसटी की बात करते हो, जब आप किसकी बात करते हो? जीएसटी की बात करते हो, तो जीएसटी अपना जो टैक्स है वो दो तरीके से बाय करता है, दो क्या तीन तरीके से चार्ज करता है। कितने तरीके से चार्ज करता है बेटा? तीन तरीके से चार्ज करता है। एक जिसे हम नाम देते हैं आपका, एक जिसे हम नाम देते हैं आपका इनपुट, इनपुट और दूसरा इनपुट जीएसटी, इनपुट जीएसटी और दूसरा क्या नाम देते हैं आपका? आउटपुट जीएसटी नाम देते हैं। समझो ध्यान से, जो आपका इनपुट जीएसटी होता है आपको परचेज के टाइम पे करना होता है। किसके टाइम पे करना होता है आपको? परचेज के टाइम पे करना होता है। या जब आप कोई भी पेमेंट करेंगे तो उसके टाइम आपको जीएसटी, यानी कौन सी जीएसटी? इनपुट जीएसटी आपको पे करनी पड़ेगी। पॉइंट इतना क्लियर हो गया। जब आप आउटपुट की बात करोगे, आउटपुट जीएसटी की बात करोगे, तो आउटपुट जीएसटी कब पे करना है सर? तो आउटपुट जीएसटी आप पे नहीं करेंगे बल्कि आप रिसीव करेंगे। आप पे नहीं करेंगे बल्कि क्या करेंगे आप? रिसीव करेंगे। और कब रिसीव करेंगे? जब आप सामान क्या करेंगे? बेचेंगे, या जब आप पैसे को क्या करेंगे बेटा जी? रिसीव करेंगे। इतना पॉइंट क्लियर हो गया। अब इसी इनपुट और इसी आउटपुट को हम दो भागों में डिवाइड कर देते हैं। कितने भागों में डिवाइड कर देते हैं बेटा? दो भागों में डिवाइड कर देते हैं। एक होता है आपका सेम स्टेट, एक होता है आपका क्या? सेम स्टेट, और एक होता है आपका क्या? अदर स्टेट। अब आप कहोगे कि सर सेम स्टेट और अदर स्टेट में क्या कहानी है? देखो सेम स्टेट और अदर स्टेट का मतलब क्या होता है कि जिस स्टेट के सेलर और परचेजर एक ही स्टेट के हों, जैसे यूपी का सेलर है, यूपी का ही परचेजर है, तो उसे हम सेम स्टेट कहेंगे। अदर स्टेट का मतलब क्या होता है कि यूपी का सेलर है और परचेजर कहाँ का है, मान लीजिए दिल्ली का है, हरियाणा का है या कहीं और का है, तो उसे हम क्या कहेंगे आपका? अदर स्टेट कहेंगे। तो सेम स्टेट में आपको दो जीएसटी पे करनी है। एक है जिसे हम कहेंगे सीजीएसटी, क्या कहेंगे भैया? सीजीएसटी, और दूसरा जिसे हम नाम देंगे क्या आपका? एसजीएसटी नाम देंगे। और अदर स्टेट की जब हम बात करेंगे तो यहाँ पे आपको आईजीएसटी पे करना है। क्या पे करना है आपको? आईजीएसटी पे करना है। यानी अगर आप सेम स्टेट पे हो और अगर इनपुट ले रहे हो तो इनपुट सीजीएसटी, इनपुट एसजीएसटी, और अगर आप सामान बेच रहे हो, सेम स्टेट में बेच रहे हो, तो आउटपुट सीजीएसटी, आउटपुट एसजीएसटी।
ठीक है। और अगर आप अदर स्टेट में जा रहे हो तो क्या लिखेंगे हम, क्या लिखेंगे? अगर खरीद रहे हो तो क्या लिखेंगे? इनपुट आईजीएसटी। और अगर आप बेच रहे हो तो क्या लिखेंगे? आउटपुट आईजीएसटी। इतनी बातें आपको याद रखनी है किसमें? जीएसटी वाले कॉन्सेप्ट में। बस इससे ज़्यादा मैं आपको नहीं बताऊंगा, क्योंकि अगर आपको जीएसटी पढ़ना है तो जीएसटी के लिए अलग से आपका लेक्चर क्या किया गया है, अपलोड किया गया है, वहां से आप पढ़ेंगे। फिलहाल अभी हम टैक्स के बारे में पढ़ रहे हैं, इंट्रोडक्शन ऑफ incometax के बारे में पढ़ रहे हैं। तो टैक्स का पूरा सिनेरियो आपको क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? incometax में क्या क्या आएगा, कितने हेड मैंने बताए थे? पांच हेड बताए थे। पहला हेड क्या है हमारा? इनकम फ्रॉम सैलरी। दूसरा हेड क्या है? इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। तीसरा हेड क्या है? Income from business and profession. फिर क्या है? इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन। फिर अगला क्या है? इनकम फ्रॉम अदर सोर्स। बात समझ में आ गई बेटा? चलिए फिर अब आगे बढ़ते हैं। अब क्या करते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं। ये सारी चीज़ें नोट डाउन हो गई हैं। चलिए फिर देखेंगे ज़रा। तो, अ, टैक्स क्या होता है, ये चीज़ें आपको समझ में आ गई। अब देखिए, अब टैक्स में अगर हम आपसे पूछें कि भाई, अ, जो टैक्स है, जो आपका क्या है, टैक्स है, देखिए यहाँ पे लिखा भी है कि टैक्स कहाँ कहाँ चार्ज किया जाता है। What is the tax? Tax is the compulsory monetary contribution. Tax is the monetary contribution in the state revenue as the assist the assist and imposed by the government on, देखिए क्या लिखा है, ऑन एक्टिविटी। कौन कौन सी एक्टिविटी? सबसे पहला क्या लिखा था बेटा? एंजॉयमेंट। दूसरा क्या लिखा है? एक्सपेंडिचर। तीसरा क्या है आपका? इनकम। फिर इनकम के बाद क्या है? ऑक्यूपेशन। फिर क्या है? प्रिविलेज। फिर क्या है? प्रॉपर्टी। यानी जो आपका टैक्स है वो हर जगह लगेगा। आप झूला उला भी झूलते हो ना, एंजॉयमेंट झूला झूलते हो ना, क्या लगता है टैक्स देते हो कि नहीं देते हो? देते हैं सर, टैक्स देते हैं। यकीन ना हो तो देख, जाके देख लो। दस राउंड जैसे यहाँ सुल्तानपुर में जो झूला लगा था, दस राउंड पाँच राउंड का स-, साठ रुपया लेते हैं। मतलब साठ रुपये में साला, अ, दस राउंड। अरे भैया उस साठ रुपये में आपने कुछ पैसा टैक्स का भी तो दिया होगा, सरकार को भी तो देना है, ये भी तो आप देखो। देखिए जो आपका सेल प्राइस होता है बेटा, मैं क्या बोल रहा हूँ, जो आपका सेल प्राइस होता है वो कैसे डिफाइन किया जाता है? Cost plus profit plus tax.
सेल में तीन चीजें शामिल होती हैं, कॉस्ट, बनाने की लागत, उस पर लाभ कमाना कितना है, और उस पर सरकार के द्वारा क्या लगाया गया है, टैक्स कितना है, और फिर उसके बाद जो बचेगा वो आपका क्या आ जाता है, सेल प्राइस आ जाता है। तो हम जो भी एक्टिविटी करें, जो भी हम खर्चा वर्चा करें, जैसे आप सामान लेने जाते हो, अपने सुल्तानपुर में तो we mart है ना, लेने गए हो सामान, तो जब आप सामान लेने जाते हो तो नीचे टैक्स लिखा रहता है, अगर आप बिल देखो कभी ध्यान से, तो बिल देखो ध्यान से कभी तो, तो वो जो खर्चा आप पे आप टैक्स दे रहे हैं ना, वो कौन सा टैक्स दे रहे हैं, जीएसटी वाला टैक्स दे रहे हैं, यानी एक्सपेंडिचर वाला टैक्स दे रहे हैं। बात समझ में आ गई बेटा इतना? तो आप ये जानिए कि कमाना, कमाने पे तो टैक्स देना ही देना है, साथ ही साथ आपको खर्चा करने पे भी आपको क्या देना है, टैक्स देना है। तो इंडिया में अपने कितने तरीके के टैक्स होते हैं बता रखा है, अभी अभी जस्ट बताया कितने टैक्स होते हैं, डायरेक्ट और दूसरा क्या है आपका इनडायरेक्ट। Direct Tax को हम क्या कहते हैं, incometax कहते हैं। क्या कहते हैं आपका, incometax. और indirect Tax को हमारे यहाँ पे क्या कहते हैं, अपने जीएसटी कहते हैं। बात समझ में आ गई बेटा। एक चीज़ और जानिएगा बेटा कि जो आपका Direct Tax होता है ना, उसको आपको ही देना है। मतलब क्या है कि उसको आप किसी और पे शिफ्ट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पैसा अगर आपने कमाया तो टैक्स भी क्या करना है, आपको ही देना है। तो इसीलिए यहाँ पे लिखा है the burden of which can not be shifted to any other person is called the direct tax. यानी एक ऐसा कर, एक ऐसा कर दायित्व जिसे आप किसी और पर हस्तांतरित नहीं कर सकते। भाई एक बात बताइए, नौकरी आपने की तो कर क्या कोई और देगा? पैसा आपने पाया है ना तो कर कोई और थोड़ा ना देगा। लेकिन अगर आप Indirect Tax की बात करते हो तो Indirect Tax में टैक्स का जो बर्डन होता है उसे शिफ्ट किया जाता है। तो आप कहोगे सर शिफ्ट कैसे करते हैं, क्यों नहीं? जो फाइनल कंज्यूमर रहता है उसी से टैक्स लिया जाता है। जो फाइनल कंज्यूमर रहता है उसी से क्या लिया जाता है बेटा, टैक्स लिया जाता है। अब आप कहोगे सर क्या बात कर रहे हो, एक बात बताओ बेटा, ध्यान से समझना। जैसे जब हम जीएसटी की बात करते हैं तो जीएसटी में मैंने क्या कहा कि दो तरीके की आपकी जीएसटी होगी। एक आपकी कौन सी होगी बेटा, इनपुट होगी, और एक आपकी क्या होगी, आउटपुट होगी। सही है कि नहीं है? इनपुट आप कब करते हो, जब आप सामान खरीदते हो। आउटपुट कब करते हो, जब आप सामान क्या करते हो, बेचते हो। तो आप बिजनेसमैन हैं, आप क्या हैं, बिजनेसमैन हैं। तो आपने क्या किया कि एक हज़ार रुपये का सामान खरीदा, इस पे आपने बीस रुपए का टैक्स दिया, यानी टोटल आपने कुल कितना पेमेंट किया होगा।
टोटल आपने एक हज़ार बीस रुपये का पेमेंट किया होगा, सही है। टोटल आपने कितने रुपए का पेमेंट किया होगा, एक हज़ार बीस का। फिर आपने इस सामान को, आपने इस सामान को बारह सौ रुपये में बेच दिया और बारह सौ रुपये में बेचा तो आपने तीस रुपये का इस पर टैक्स वसूल लिया। और आप अपने आप से नहीं वसूलोगे, सरकार की दिशा निर्देश के अनुसार वसूलोगे। और सरकार पाँच परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, चौदह परसेंट, अट्ठाईस परसेंट, अलग अलग उसका स्लैब रेट है, उसके आधार पे वो टैक्स की क्या कराती है, वसूली करवाती है। क्या कराती है बेटा, वसूली कराती है। तो अब आप देखो सरकार, आपने कितना रुपया, आपके पास कितना रुपया आया होगा, आपके पास एक हज़ार दो सौ तीस रुपया आया होगा कि नहीं आया होगा। अब सरकार आपसे कहेगी कि भैया हमको टैक्स दो, हमको हमारा क्या दो, टैक्स दो। तो सरकार को कुल कितना टैक्स देना है ये बताइए आप, सरकार को कुल कितना टैक्स देना है, तीस रुपए का टैक्स देना है ना, बताओ हाँ या ना। तो बेटा तीस में से तो बीस रुपया आप ऑलरेडी दे चुके हो ना, तीस में से तो बीस रुपया आप ऑलरेडी दे चुके हो, तो सरकार को फिर कितना देना रहेगा, दस ही रुपया। तो इसका मतलब क्या आपने बीस रुपया, ये जो पैसा आपने ये जो बारह सौ बेचा है, अभी मैंने क्या कहा कि सेल प्राइस का मतलब क्या होता है, कॉस्ट प्लस प्रॉफिट प्लस क्या आपका टैक्स। तो इस बारह सौ रुपए में वो बीस रुपया कंसीडर होगा कि नहीं कंसीडर होगा, हाँ या ना में जवाब दीजिए, होगा ना। तो indirect Tax को क्या किया जा सकता है, शिफ्ट किया जा सकता है, लेकिन Direct Tax को आप शिफ्ट नहीं कर सकते। बात समझ में आ गई बेटा, इतनी बात समझ में आ गई। देखिए लिखा भी है यहाँ पे, लिखा भी है यहाँ पे, the burden is passed on the third party. मतलब आप खर्च करो, आप क्या करो, खर्च करो, और खर्च करके बाद में उससे क्या कर सकते हो आप, वसूल कर सकते हो। देखिए जो जीएसटी वसूल किया जाता है वो किसके द्वारा किया जाता है, व्यापारियों के द्वारा ना। व्यापारी लोग ही तो जीएसटी लगाते हैं कि कस्टमर लोग जीएसटी लगाते हैं, बताइए। कस्टमर लोग जीएसटी लगाते हैं कि व्यापारी लोग लगाते हैं? व्यापारी लोग लगाते हैं ना। तो अगर व्यापारी लोग लगा रहे हैं, तो अगर व्यापारी लोग लगा रहे हैं तो खरीदते समय वो टैक्स का भुगतान करते हैं और बेचते समय टैक्स को क्या कर लेते हैं, कस्टमर से वसूल लेते हैं कि नहीं लेते। समझ में आ गया कि Indirect Tax आपका क्या हो जाता है, शिफ्ट कर दिया जाता है दूसरे पर्सन पर। चलिए आगे देखते हैं। अब कुछ डिफरेंस आपको देखने हैं Direct Tax और Indirect Tax के। देखिए, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, मीनिंग में जो आपका मीनिंग है उसे आप पढ़ सकते हैं। हाँ, यहाँ पर आपको देखना है।
जैसे ये वाला पॉइंट देखिए, कहता है ट्रांसफर ऑफ टैक्स, तो क्या इसमें टैक्स को आप ट्रांसफर कर सकते हैं? आंसर है नहीं। इसमें आप टैक्स को ट्रांसफर कर सकते हैं? हाँ सर कर सकते हैं। नेचर की जब हम बात करेंगे तो नेचर का मतलब क्या होता है? देखिए जो Direct Tax होता है, जो आपका Direct Tax, Direct Tax जब मैं जब जब बोलूं, Direct Tax का मतलब incometax. जब जब मैं Direct Tax बोलूं तो इसका मतलब क्या है आपका? Incometax. या जब मैं incometax बोलूं तो इसका मतलब क्या है आपका? Direct Tax. और जब मैं Indirect Tax बोलूं तो इसका मतलब मैं बोल रहा हूं क्या? जीएसटी। और अगर मैं जीएसटी बोल रहा हूं तो इसका मतलब मैं क्या बोल रहा हूं? Indirect Tax कह रहा हूं। बात क्लियर हो गई? तो देखिए ये जो आपका है ये प्रोग्रेसिव टैक्स है। अब आप कहोगे सर प्रोग्रेसिव टैक्स क्या होता है? मतलब जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ती जाएगी वैसे वैसे टैक्स की वैल्यू भी क्या होती जाएगी? बढ़ती जाएगी। जैसे जैसे आपकी इनकम क्या होती रहेगी? बढ़ती जाएगी, वैसे वैसे आपकी टैक्स की वैल्यू भी क्या होती रहेगी? घटती जाए, सॉरी क्या होती जाएगी? बढ़ती जाएगी। यानी यहाँ पर आपकी इनकम बढ़ी, टैक्स की वैल्यू भी क्या हो गया बेटा? बढ़ गया। लेकिन अगर आप इसकी बात करोगे तो इसका मतलब ये है कि भैया एक बात बताओ, पहले आप कैसे टैक्स, टैक्स आप टुकड़ों में ले रहे हो ना, यहाँ पे आप टैक्स कैसे ले रहे हो? टुकड़ों में। यानी जो टैक्स आपसे पहले से ही कंसीडर कर लिया गया है, जैसे मान लीजिए दस परसेंट कंसीडर किया गया है, जैसे अभी आप एग्जाम्पल देख रहे थे, आप क्या देख रहे थे एग्जाम्पल यहाँ पे देख रहे थे, तो टोटल आपको कितना टैक्स आपने वसूला? अब आप कहोगे कि सर टोटल टैक्स तो हमने तीस वसूला, लेकिन बेटा बीस आप ऑलरेडी दे चुके हो ना, तो सरकार को कितना देना रहेगा? दस ना। सरकार को क्या करना रहेगा? दस देना रहेगा। यानी आपकी यहाँ पे जो टैक्स की वैल्यू रहेगी, जो टैक्स लाइबिलिटी रहेगी, वो आपकी क्या होती रहेगी? घटती रहेगी। वो आपकी लाइबिलिटी क्या होती रहेगी? घटती रहेगी। जबकि यहाँ पर आपकी टैक्स की जो लाइबिलिटी है वो क्या होती रहेगी बेटा? इनकम बढ़ी, लाइबिलिटी भी क्या हो गई? बढ़ गई। लेकिन यहाँ पर आपकी लाइबिलिटी टुकड़ों में क्या हो चुकी है? बढ़ चुकी है। आपको देना था तीस, आप ऑलरेडी दे चुके हो कितना? बीस, तो अब देना कितना है? सिर्फ दस। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई बेटा? चलें आगे, चलिए आगे देखेंगे। इफेक्ट की बात करते हैं। यहाँ पे इफेक्ट में क्या लिखा गया है? कहता है the purpose of the direct tax is a redistribution of the wealth of the nation. यानी जो Direct Tax होता है, जो आपका क्या होता है? Direct Tax होता है, इसलिए लिया जाता है ताकि हम देश का क्या कर सकें? विकास कर सकें। देश का क्या कर सकें? विकास कर सकें। और अगर आप Indirect Tax की बात करते हो तो increase the price of the goods and service, increase the price of goods and service. अब आप कहोगे सर Direct Tax देश का विकास के लिए है, Indirect tax भी तो देश के विकास के लिए ही होना चाहिए। हाँ होना चाहिए, मैं भी मानता हूँ। तो Indirect Tax का पैसा भी तो सरकार हम ही लोगों के लिए तो इस्तेमाल करती है। हाँ वो अलग बात है कि कुछ नेता लोग पहले अपना तिजोरी भर लेते हैं, बाद में हम लोगों को देते हैं। लेकिन देखा जाए तो पिछले हमको लगता है कि 10 या 15 साल में हमारा देश काफ़ी कुछ इम्प्रूव हुआ है। मैं आपको बताऊं, पिछले मुझे मुझे ऐसा लगता है, मैं अपने सिटी की बात करता हूँ, सुल्तानपुर की बात करता हूँ। मैं किसकी बात करता हूँ? सुल्तानपुर की। तो बेटा सुल्तानपुर में पिछले पाँच साल में मैंने अपने शहर को बहुत डेवलप होते हुए देखा है। आप लोगों को भी नहीं देखा होगा, कई सारे पुल बन गए हैं, कई सारे हॉस्पिटल, कई सारे क्या दो हॉस्पिटल तो बन ही रहे हैं, फ्लाईओवर कई सारे बन चुके हैं, रोडें आपकी जो से दो लेन वाली थी वो फोर लेन में कन्वर्ट हो गई हैं, हुई हैं कि नहीं हुई हैं? पेड़ जहाँ पे नहीं थे वहाँ वहाँ पे पेड़ लग गए हैं, साफ सफाई का माहौल पूरी तरीके से चेंज हुआ है, हुआ है कि नहीं हुआ है? तो ये सब पैसा सरकार के द्वारा ही तो खर्च किया जा रहा है। जो सफाई कर्मियों को पैसा दिया जाता है किसके द्वारा दिया जाता है? सरकार के द्वारा। जो पुलिस कर्मियों को पैसा दिया जाता है, डॉक्टर लोगों को पैसा दिया जाता है, जो गवर्नमेंट वाले होते हैं, सरकार के द्वारा ना। तो सरकार पैसा किससे लेती है? हम ही लोगों से तो लेती है, और फिर हम ही लोगों के पैसा लेकर हम ही लोगों में क्या कर देती है? बांट देती है कि नहीं बांट देती? बात क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? तो ये आपका Direct Tax और Indirect Tax का आपका क्या है, एग्जाम्पल है, आप इसे देख लीजिए। अब <clears throat> कुछ बातें और देख लेते हैं हम। देखिए, जब आप incometax की बात करेंगे बेटा, जब आप किसकी बात करेंगे, incometax की बात करेंगे, तो incometax में कुछ ऑब्जेक्टिव भी हम लोग देख लेते हैं। कुछ क्या देख लेते हैं? ऑब्जेक्टिव भी देख लेते हैं कि सर ऑब्जेक्टिव क्या होता है incometax का। तो देखो, सबसे पहला ऑब्जेक्टिव तो यही है कि incometax क्या करता है कि जो इनइक्वालिटी है, जो हमारी क्या है बेटा, इनइक्वालिटी है। अब आप कहोगे इनइक्वालिटी क्या होती है? इनइक्वालिटी का मतलब ये मत सोचिएगा जाति भेदभाव। इनइक्वालिटी का मतलब होता है आर्थिक, आर्थिक भेदभाव। आप ऐसे समझो, आर्थिक भेदभाव। जैसे भाई जिनके पास पैसा नहीं है, जो आ, सरकार भी राशन कार्ड बनवाती है ना, शायद बनवाती है, हाँ, आ, उसमें बीपीएल होता है, एक होता है एपीएल कुछ करके होता है, ऐसे अति कुछ आयुष्मान कार्ड होता है, है ना, आभा कार्ड होता है, किसान वाला कुछ होता है, किसान सम्मान निधि होती है, होती है कि नहीं होती है? ये सब जो सरकार योजनाएं ला रही है, या सुकन्या विद्याधन कुछ होता है, सुकन्या वाला कुछ होता है, नाम नहीं मुझे क्लियर है, क्या कहते हैं, हाँ, शादियों के लिए जो गरीब परिवार है, जिनकी बच्चियां, जिनकी बच्चियों की शादी नहीं हो पा रही है, सरकार उनका शादी भी करवाती है, पैसा भी देती है, शायद पचास हज़ार की ऐसे कुछ करके दिया जाता है, ऐसा देखा है मैंने।
सामान भी दिया जाता है, और सामान ऐसा नहीं कि खराब दिया जाता है, बढ़िया सामान दिया जाता है भाई। फ्रिज तो नहीं, लेकिन हाँ अलमारी दिया जाता है, अलमारी, बर्तन, हाँ, बक्सा दिया जाता है। अभी ना सोचना कि सर फोर व्हीलर भी दिया जाता होगा क्या, नहीं भाई फोर व्हीलर नहीं दिया जाता, लेकिन हाँ ये है कि मुझे ऐसा लगता है कि एक लाख या डेढ़ लाख रुपए तक का सामान दे दिया जाता है। पहले सोचो वही, जब तक सरकार नहीं सुविधा दे रही थी तब तक तो कुछ नहीं हो रहा था, लेकिन अब सरकार कर रही है ना, घर घर पे वो पानी वाला वो पाइप पहुंचा रही है, ठीक है। तो ये क्या है, इनइक्वालिटी को क्या कर रही है सरकार, रिड्यूस कर रही है। तीन रुपया या चार रुपया में शायद चावल वावल भी मिलता है, दाल भी मिलती है, गेहूं भी मिलता है, मिलता है ना। अब वही आप मार्केट में लेने जाओ तो आ, कहेगा भैया बताओ कौन सा चावल दिखाएं, बाईस रुपए से स्टार्ट है, सौ रुपये तक गया है। जिसके लगे बाईस रुपया है ही नहीं, ठीक है, सरकारी वाले बाईस में है नहीं यार, हाँ हाँ वो अलग, लेकिन जो सरकारी राशन वाली दुकान है वहां तो दो रुपये तीन रुपये मिल रहा है ना। वो तो बाद में जब मार्केट में ले जाके बेचते हैं तो वो बोलते हैं ना, लेकिन अभी तो जिन जो राशन, भाई एक बात बताइए, जैसे मान लीजिए मेरा राशन कार्ड बना है और मुझे पता चला कि भैया फलाने जगह पे राशन मिल रहा है, तो मैं जाके राशन लूँगा कि नहीं लूँगा? और इन केस अगर मैं राशन मुझे सामने वाला नहीं दे रहा है, बेटा वो ज़माना अब छोड़ दीजिए कि लाला लोग दुकान सामान नहीं देते थे, आजकल तो सारा सिस्टम ऑनलाइन है भाई, कितना आया कितना गया देना पड़ेगा, इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी, ये भी तो आप देखिए, ठीक है। तो सबसे पहला ऑब्जेक्टिव क्या है कि ये इनइक्वालिटी को क्या करता है, रिड्यूस करता है। दूसरा, to bring the equity between the classes, यानी जो अलग अलग क्लासेस हैं, जैसे lower level, middle level, upper level, लोग कहते हैं ना, जैसे हम अपनी बात करें तो हम मिडिल फैमिली से बिलोंग करते हैं, लोग ये कहते हैं, जैसे लोगों से पूछो भैया कौन है, क्या है मिडिल वाले हैं, है? मान लो अगर अपर लेवल में होते तो हमारे पास भी स्कॉर्पियो होती, हमारे पास भी प्राइवेट जेट होता, होता कि नहीं होता? हम भी दस बारह ठे बियाह करते। अरे मजाक कर रहे हैं भाई। <laughs> नहीं होता है भाई। अरे जो बड़े लोग होते हैं वो क्या करते हैं, एक को छोड़ेंगे, एक महीने बाद दूसरी से कर लेंगे। और हमारे यहाँ क्या होता है, हमारे यहाँ एक को छोड़ने से पहले एक साल दौड़ाया जाता है कोर्ट कचहरी, और उसके बाद जितना आप कमाए रहेंगे उसका आधा परसेंट फलाने को दो। <laughs> उसके बाद हिम्मत होगी आपको दोबारा ब्याह करने की? हिम्मत ही नहीं होगी यार।
ठीक है, और उसमें फिर दहेज वाला उत्पीड़न भी लग जाता है। तो देखिए जो एक जो आपके अलग अलग क्लासेस हैं उनके बीच में समानता बनानी है। फिर उसके बाद क्या कहता है कि जो आपकी देश की अर्थव्यवस्था है इसको एक्सेलरेट करना है। मेरी बात सुनिए बेटा, एक भैया जी का मैं वैसे डिबेट देख रहा था, तो कई बार आप लोगों ने भी ये डिबेट सुना होगा, जाना होगा कि अयोध्या में जो राम मंदिर बना, बहुत लोगों का मैंने देखा, छोटे छोटे बच्चे कहते हैं कि सर एक बात बताओ, अयोध्या में राम मंदिर बनने से अच्छा हॉस्पिटल बनवा देते, स्कूल बनवा देते या कुछ और चीज़ बनवा देते। तो मेरा उनसे सिर्फ एक सवाल है बेटा कि अगर वो मंदिर है तो मंदिर बनने से पहले क्या उस एरिया का डेवलपमेंट हुआ कि नहीं हुआ? हुआ ना। पहले वहाँ पे एयरपोर्ट नहीं था, अब एयरपोर्ट है कि नहीं है? पहले वहाँ के बस अड्डे एकदम जर्जर हुए थे, अब बस अड्डा अच्छा है कि नहीं है? पहले वहाँ का रेलवे स्टेशन कितना घटिया स्थिति में था, अब जाके देखिए कितनी अच्छी स्थिति में है। वहाँ की जो दुकानें जहाँ पे साफ सफाई नहीं होती थी, अब वहाँ पे वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी दी जा रही है, उससे आपकी व्यवस्था बढ़ी कि नहीं बढ़ी है? और दूसरी बड़ी बात मैं आपको बताऊं, पिछले पांच दिन के अंदर अंदर लगभग पंद्रह लाख लोग दर्शन कर चुके हैं। सुनिए ध्यान से, पांच दिन के अंदर अंदर पंद्रह लाख से ज्यादा लोग दर्शन कर चुके हैं। तो भैया पंद्रह लाख लोग कैसे आए होंगे? बस से तो आए होंगे। मैं कहता हूं अगर गाड़ी से आए होंगे तो भी तो तेलवा का खर्चा दिए होंगे कि नहीं दिए होंगे? वो पैसा सरकार को मिला होगा कि नहीं मिला होगा? वहां जाएंगे तो वहां पे कुछ चाय समोसा पकौड़ी वकौड़ी खाएंगे कि नहीं खाएंगे? तो वहां के लोगों का रोजगार व्यवस्था बढ़ रही है कि नहीं बढ़ रही है? वहां की दुकान से कोई सामान खरीद रहे हैं तो वहां के लोगों को रोजगार मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है? तो कोई कोई ये कहे कि सर अस्पताल बना दो, हॉस्पिटल बना दो, देखिए हॉस्पिटल हॉस्पिटल स्कूल ये बहुत अच्छी चीज है, लेकिन हर एक चीज का अपना इंपॉर्टेंस होता है बेटा, हर एक चीज का अपना इंपॉर्टेंस है। जो जमीन वहां पे एक लाख रुपए की मिलती थी, आज वही स्थिति है कि वो जमीन आपकी पचास लाख रुपए की हो गई है, करोड़ भी हो गई है, करोड़ करोड़ जमीन हो चुकी है यार। ये तो सोचो कितना ज्यादा डेवलपमेंट हुआ है खाली एक मंदिर बनने से। उतना डेवलपमेंट क्या आपके हॉस्पिटल बनने से होता है क्या? नहीं होगा भाई। हॉस्पिटल में क्या पांच दिन में पंद्रह लाख लोग पहुंचेंगे क्या? नहीं यार, सोचो, थोड़ा सा सोचो। खैर अब उस पर हम आगे कोई कमेंट नहीं करेंगे, क्योंकि रामायण की एक ठो चौपाई है कि जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। तो जिसकी जैसी सोच है उस पर हम कोई टीका टिप्पणी नहीं करेंगे। तो आ, सरकार क्या कहती है कि हम incometax से अपना देश की अर्थव्यवस्था क्या करेंगे, एक्सेलरेट करेंगे। और मैं आपको एक चीज़ बताऊं, आपने एक नाम सुना होगा यहूदी, सुना है यहूदी? यहूदी लोग आज इतने ज़्यादा डेवलप क्यों हैं?
जानते हो क्यों? इसराइल का नाम सुना है? इसराइल सुना है ना? इसराइल पे एक साथ ना जाने कितनी कंट्री ने हमला किया था, लेकिन फिर भी इसराइल जस का जस खड़ा है और आज भी अपने क्षेत्र को क्या कर रहा है, वो बढ़ा रहा है। इसका एक सबसे बड़ा कारण है कि वो सिर्फ एक चीज को फॉलो करता है, और वो क्या है, अपना यहूदीज्म, यानी वो अपने आप को फॉलो करते हैं, अपने कल्चर को फॉलो करते हैं। और हमारे यहाँ कल्चर के नाम पे तो हम लोग बटे हैं पूरी तरीके से। कोई कहेगा कि हम राम को मान रहे हैं, कोई कहेगा हम रावण को मान रहे हैं, कोई कहेगा हम भीम को मान रहे हैं, कोई कहेगा हम फलाने को मान रहे हैं, कोई कहेगा अरे हम इनका मानत है। अरे माना चाहे जेकर, लेकिन देश सबसे ही तो मिलकर बना है। आप देश में के देश के खिलाफ अगर काम करेंगे तो मुझे ऐसा लगता है कि आपसे बड़ा देशद्रोही कोई नहीं है, आप चाहे जिस कल्चर के हों, सीधी सी बात है, ठीक है। तो सरकार क्या करती है कि जो आपका टैक्स लेती है उससे आपकी ही इकोनॉमी में वो ले जाके क्या कर देती है, इन्वेस्ट कर देती है। फिर आगे क्या कहता है, क्या लिखा है बेटा, fund for the economical development. फिर कहता है increasing the encourage the investment. Encourage the investment क्या होता है? देखो आज हम तीस साल के हैं, लेकिन आज से बीस साल के बाद भी क्या हमारी स्थिति वही रहेगी जो आज है? तो अगर हम अपनी पैसे को बचाएंगे नहीं तो आगे चल के क्या हमें दिक्कत होगी कि नहीं होगी? होगी ना। तो इसीलिए हमें समय समय पे क्या करना है, इन्वेस्टमेंट करना है। और सरकार कहती है कि आप जहां जहां इन्वेस्टमेंट करेंगे, हमारे बताए हिसाब से अगर आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हम उसकी भी आपको क्या देंगे, छूट देंगे, यानी उसकी भी आपको क्या देंगे, डिडक्शन देंगे। और वो डिडक्शन है eighty C to eighty U, बताएंगे इसके बारे में आपको हम, ठीक है बेटा। और फिर आगे क्या है, चैनलाइज द इन्वेस्टमेंट, यानी जो आपका इन्वेस्टमेंट है वो आगे चल के क्या होगा, चैनलाइज होगा। कैसे, देखो जरा ध्यान से। ये मान लीजिए आप हैं, आपने एफडी करा लिया, तो एफडी कहाँ कराओगे, बैंक में तो कराओगे। तो बैंक क्या करेगा, उस पैसे को अपने आप अपने पास रखेगा क्या? नहीं, बैंक भी बड़ा साड़ा है, वो भी कहीं ना कहीं उस पैसे को क्या कर देगा, इन्वेस्ट कर देगा। और जहां इन्वेस्ट करेगा वो भी कंपनी कहीं ना कहीं जाके उसे क्या करेगी, इन्वेस्ट करेगी। तो यही चैनलाइज हो रहा है कि नहीं हो रहा है? ये चैनलाइज हो रहा है कि नहीं हो रहा है? मेरा पैसा बैंक के पास, बैंक का पैसा कहीं पे, कहीं का पैसा कहीं पे, हो गया चैनलाइजेशन। और इससे आपकी इकोनॉमी बेटा जरा बताइए ग्रोथ होगा कि नहीं होगा? आपकी इकोनॉमी का ग्रोथ होगा कि नहीं होगा? होगा, होगा सर। तो this is the objective of the income tax. बात समझ में आ गई बेटा? चलिए थोड़ा सा आगे देखते हैं। सरकार फिर क्वेश्चन कहता है कि who is liable to pay the income tax, who is liable to pay the income tax. देखिए ध्यान से समझिए।
बताते हैं। देखिए, जो भी व्यक्ति पैसे को जनरेट करेगा, जो भी व्यक्ति पैसे को क्या करेगा बेटा, जनरेट करेगा, वो व्यक्ति पैसे, वो भी, वो व्यक्ति क्या करेगा, टैक्स को पे करेगा। देखिए एक चीज़ जानिए, सभी लोग टैक्स को नहीं पे करते हैं, सभी लोग टैक्स नहीं देते, incometax नहीं देते, लेकिन हाँ सभी लोग <laughs> Indirect Tax तो देते ही देते हैं। एक छोटा सा बच्चा जब जन्म लेता है ना बेटा, कहाँ जन्म लेगा? दो जगह, या तो अस्पताल या तो घर। घर तो अब मुझे लगता है कि शायद चार या पाँच परसेंट का ही है, बाकी सभी लोग अस्पताल भाग जाते हैं, है ना। और अस्पताल में भी दो तरीके का अस्पताल, सरकारी और प्राइवेट। सरकारी में जाओगे तो ठीक है, प्राइवेट में जाओ तो रखे रहो, कम से कम दो से तीन लाख रखे रहो भाई साहब, और नहीं तो क्या। अब कुछ बच्चे कहेंगे हैं सर, अरे भैया आज से दो महीने पहले, डेढ़ साल पहले हमारे घर भी एक नन्ना मुन्ना मेहमान आया था। उस नन्हे मुन्ने मेहमान को छः दिन उनकी माताजी अस्पताल में रही थी, और हाँ, और छः दिन का जो बजट आया था वो लगभग इतना आ गया था, ठीक है, छः दिन का बजट इतना आ गया था। हाँ, अब आप कहोगे सर है इतना इतना कैसे? अरे मालिक हम आपको बताएं, जो रुमोआ हम लिए थे, रुमोआ का क्या नाम है, अट्ठारह सौ रुपया एक दिन का था, एक दिन का अट्ठारह सौ रुपया था। अच्छा गर्मी थी, अब ऐसा नहीं कि हम जनरल वार्ड ले लें, है? लेना ही था भाई, लेना पड़ेगा, रिश्तेदार आ रहे हैं सारे, ये तो बात है। खैर कुछ बच्चे गए भी थे देखने के लिए, हाँ ठीक है। तो खैर इस पे हम कोई टिकट टिप्पणी नहीं करेंगे, लेकिन एक चीज़ जानिए कि अगर आप जन्म भी ले रहे हैं तो उस समय भी आपको टैक्स देना है, यानी जीएसटी देनी है। अच्छा सर मरते समय भी देना पड़ेगा? अरे हाँ भैया देना पड़ेगा। अरे जौने जगह तुम आप जलाए जाएंगे, मान लीजिए आप नहीं कोई और जलाया जाएगा, तो लकड़ी, लकड़ी ना, लकड़ी के लिए जो वो जो भभूत वभूत डाली जाती है उस पर भी तो पैसा लगेगा कि नहीं? घी खरीदना पड़ेगा, उस पर भी पैसा देना है। जो लपेटा जाता है वाइट वाइट कपड़े में, उस पर भी पैसा देना है। हर जगह पे आपको टैक्स देना है भाई साहब, हर जगह आपको देना है, कोई भी बच नहीं सकता। जीते जी तो देना ही देना है। यहाँ तक कि जब आप लोग वो तेरही वरही खवाई जाती है उस पर भी टैक्स देना है। समनिया वमनिया खरीदोगे तो टैक्स नहीं दोगे क्या? <laughs> चलिए अच्छा, इसके आगे हम कल आपको बताएंगे, ठीक है, इसके आगे कल चर्चा करते हैं। काफ़ी मज़ेदार चैप्टर है, काफ़ी मज़ेदार सब्जेक्ट है आपका incometax. आप यकीन मानिए इसको पढ़िए, बहुत मज़ेदार है। आगे चल के तो आपको ऐसी ऐसी चीज़ें हम बताएंगे जो आप भी कहोगे कि हाँ सर ऐसा भी होता है क्या, हम कहेंगे हाँ ऐसा भी होता है। अभी तो हम आपको सैलरी पढ़ाएंगे, हाउस प्रॉपर्टी पढ़ाएंगे, कैपिटल गेन पढ़ाएंगे, कई सारी चीज़ें हैं बेटा, ठीक है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, मिलेंगे कल, तब तक के लिए आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। और अगर चीज़ें समझ में आई हो, लेक्चर समझ में आया हो तो इसको लाइक शेयर ज़रूर करिए। चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। बाकी इजाज़त दीजिए, जय महाकाल।